दोस्तों HIV के पेशेंट्स में एक समस्या बहुत ही कॉमन होती है और वो सबको होती है, वो है बार बार बुखार आना। तो ये समस्या सब में होती है और अगर आपके साथ भी ये समस्या है तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत काम का होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बार बार जो बुखार आपको आ रहा है उसका क्या कारण है और क्या इसका इलाज ले सकते हैं। मैं कुछ दवाइयां बताऊंगा, आप ले सकते हैं आराम से, उन दवाइयों से आपका जो बुखार आ रहे हैं बार बार वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कहीं नहीं जाना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Manish Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा किंगडम। दोस्तों, वैसे तो इसके बहुत से कारण हैं फीवर आने के, पर एक जो कुछ बेसिक कारण होते हैं उसमें पहला कारण ये होता है कि आपकी जो दवाई आप ले रहे हो, जैसे कि एआरटी ले रहे हो, तो वो आपको सूट नहीं कर रही हो, ठीक है, आप वो आपके लिए कंफर्टेबल ना हो बॉडी के लिए, उसकी वजह से भी आपको बार बार फीवर आ जाता है। कोई बड़ी बात नहीं, आ सकता है। अगर आपको Treatment से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए, क्योंकि आयुर्वेद में इसके बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट है, बहुत ही बढ़िया Treatment है, तो उसके लिए आप मेरे को कॉल कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है। फिर दूसरे कारण की बात की जाए तो वो है दोस्तों, आपको जो फीवर, मैंने पहले भी आपको वीडियो के अंदर बताया है कि जब भी हमारी बॉडी के अंदर कोई वायरस एंटर करता है या बैक्टीरिया एंटर करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम उससे लड़ता है, ठीक है। तो उसी की रिफ्लेक्शन की वजह से ये बार बार फीवर आता है, क्योंकि शुरू में जो हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो मजबूत होता है, HIV से लड़ने के लिए मजबूत होता है, पर धीरे धीरे वीक करता जाता है HIV उसको। तो शुरू शुरू में ये लक्षण बार बार आपको आते हैं। ये शुरुआती स्टेज के बुखार के लक्षण है, क्योंकि शुरुआती स्टेज के अंदर ये इसीलिए आता है बुखार। पर जैसे जैसे ये बीमारी बढ़ती है, आपका सी डी फोर डाउन होता है और आपका वायरल लोड बढ़ता जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है ना कि हमारा इम्यून सिस्टम बिल्कुल कमजोर हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में कोई भी वायरस बॉडी पे अटैक करता है या फिर कोई भी बैक्टीरिया बॉडी पे अटैक कर सकता है, क्योंकि वो इम्यून सिस्टम तो पहले ही कमजोर है, तो आसानी से इंसान रोगी हो सकता है। तो उसकी वजह से भी आपको फ्लू या वायरल वायरल फ्लू वगैरह हो जाता है, ठीक है। तो वायरल बुखार वगैरह, खांसी जुकाम वगैरह, ये सब होना नॉर्मल है, कॉमन है अगर आपको HIV है तो। और फिर एक कारण, कुछ कारण सीवियर कारण भी होते हैं, जैसे कि अगर आपको बहुत ज्यादा आपका सी डी फोर डाउन चला गया है, ठीक है, या फिर आपको कैंसर जैसी समस्याएं हो गई, या फिर अगर न्यूमोनिया के अंदर भी ये प्रॉब्लम होती है, आपको बार बार फीवर आता है, या फिर टीबी के अंदर भी बार बार फीवर आता है, तो ये कुछ बेसिक कारण होते हैं, ठीक है। तो अभी बात करें इनके Treatment की, तो दोस्तों अगर आपको नॉर्मल फ्लू वाले लक्षण है, अगर आपको टीबी नहीं है, आपको कैंसर वगैरह नहीं है, तो आपको मैं कुछ दवाइयां आपको आगे बता रहा हूं जो कि आराम से आप मार्केट से ले सकते हैं, या फिर उनके बेस्ट बाय लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से अमेज़न वगैरह से परचेज कर सकते हो दोस्तों। तो पहले नंबर पे आता है दोस्तों संजीवनी वटी। जैसा कि नाम से पता लग रहा है, ये जो जितने भी फीवर हैं उनके लिए संजीवनी की तरह काम करती है। तो कैसा भी फीवर हो उसमें आप दो दो टैबलेट संजीवनी वटी गुनगुने पानी के साथ दीजिए, बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलने वाला दोस्तों।
फिर सेकंड नंबर पे आता है दोस्तों जो सीतोपलादी चूर्ण, तालीसादी चूर्ण और लक्ष्मी विलास रस। जिन लोगों को साथ में जुकाम भी है और खांसी भी है बुखार के, उनके लिए ये बहुत ही बेहतरीन काम करती है दोस्तों। आपको 3 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण, 2 ग्राम तालीसादी चूर्ण और 2 टैबलेट लक्ष्मी विलास रस की लेनी है और जो टैबलेट को कूट के पाउडर बना के उसमें शहद मिक्स करके लेना है आपको, ठीक है। उसको शहद को चाट लें आप और पानी नहीं पीना, इस चीज का ध्यान रखें, ना गर्म ना ठंडा, कैसा भी पानी आपको इस दौरान नहीं पीना है, ठीक है। तो ये आपकी फीवर में बहुत ही बढ़िया काम करने वाला है दोस्तों, ठीक है। और अगर आपको भूख नहीं लग रही है इस दौरान, क्योंकि फीवर आता है तो बार बार, तो इस दौरान भूख नहीं लगती है, तो आप इस चीज का ध्यान रखें, खान पान सही रखें और साथ में लिव 52 जो सिरप आती है वो कंटिन्यू चलने दें। फिर नेक्स्ट नंबर पे आता है दोस्तों महासुदर्शन चूर्ण, ठीक है, और साथ गिलोय घनवटी। ये दोनों चीजें फीवर में बहुत ही बेहतरीन काम करती हैं, साथ ही साथ आपकी प्लेटलेट्स को बढ़ाने में बहुत ही बढ़िया काम करती हैं, ठीक है। आपको ये आधा चम्मच महासुदर्शन चूर्ण गर्म पानी के साथ लें और एक एक टैबलेट गिलोय घनवटी की लें, बहुत ही बढ़िया काम करेगी। साथ में संजीवनी वटी बहुत जबरदस्त रिजल्ट देने वाला है। तो जहां तक मुझे लगता है मैंने आपके जो फीवर की जो समस्या है उसका समाधान आपको दे दिया है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब किए बिना कहीं नहीं जाना है। मैं मिलता हूं ऐसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।